दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे in memory of W B Yeats. ये बहुत ही फेमस पोएम है जिसको लिखा था W H Auden ने, और इस पोएम को लिखा गया था विलियम बटलर यीट्स की डेथ पर। ये वर्ल्ड वाइड फेमस पोएम है दोस्तों, जिसे W H Auden ने विलियम बटलर यीट्स, जो कि कितने महान पोएट थे हम सब जानते हैं, उनकी याद में उनकी डेथ पर एक ट्रिब्यूट की तरह लिखा था। हम लोग इसे लाइन टू लाइन समझने की कोशिश करेंगे। चलिए शुरू करते हैं। पोएम की पहली लाइन बोलती है, he disappeared in the dead of winter. यहां पर यीट्स की बात की जा रही है कि यीट्स की जब डेथ हुई थी ना, तो वो सर्दियों के दिसंबर मंथ में हुई थी, यानी कि मिड सर्दियों में, जब मार देने वाली कड़क सर्दी पड़ रही थी, उस वक्त वो गायब हुए थे, डिसअपेयर हुए थे, यानी कि उनकी डेथ हो गई थी। The brooks were frozen, यहां पर ब्रूक्स नदी नालों के लिए कहा गया है कि वो भी जमे हुए थे, सारी नदी और नाले सर्द के मारे जम चुके थे। एंड एयरपोर्ट्स ऑलमोस्ट डेजर्टेड, सारे एयरपोर्ट्स खाली पड़े थे, कोई भी हवाई जहाज में सफर करने वाला नहीं था, इतनी सर्दी थी उस वक्त विलियम बटलर यीट्स की डेथ हुई थी। आगे बोलते हैं and snow disfigured the public statues, जो पब्लिक स्टैच्यूज थे उनके ऊपर बर्फ पड़ रही थी और बर्फ पड़ने की वजह से उनके फिगर, स्टैच्यूज के फिगर खराब हो गए थे। बर्फ ने पब्लिक स्टैच्यूज की शेप खराब कर दी थी, इतनी ठंड पड़ रही थी। और सर्दी कितनी पड़ रही थी ये हमको एक एग्जाम्पल देकर बताते हैं पोएट कि मर्क्यूरी जो ग्रह है ना, मर्क्यूरी ग्रह, वो सूरज के सबसे पास का ग्रह होता है, जो सबसे ज़्यादा गर्म और सबसे ज़्यादा ठंडा होता है, जो रात के वक्त सबसे ज़्यादा ठंडा होता है और सुबह के वक्त सबसे ज़्यादा गर्म होता है। क्योंकि मर्क्यूरी ग्रह का कोई अपना एटमॉस्फेयर नहीं है, इस वजह से वो सबसे ज़्यादा गर्म, रात के वक्त सबसे ज़्यादा ठंडा होता है। The mercury sank in the mouth of the dying day, कि इतनी ठंड पड़ रही थी कि रात के वक्त मर्क्यूरी ग्रह जितना ठंडा हो जाता है ना, उतनी ही ठंडी रात थी। ये mouth of the dying day का मतलब है रात के वक्त। व्हाट इंस्ट्रूमेंट्स वी हैव, हमारे पास जितने भी इंस्ट्रूमेंट्स हैं ना ठंड नापने के लिए, वो चेक करके देख लो। एग्री कि सब इस बात पर एग्री करेंगे, the day of his death was dark and cold day. William Butler Yeats की डेथ वाले दिन ठंड मार देने वाली थी, डार्क और कोल्ड डे था उस दिन। अब आगे W H Auden क्या बोलते हैं, फार फ्रॉम his illness, कि दूर कहीं, कि उस दिन दूर कहीं जहां विलियम बटलर यीट्स बीमार पड़े थे, वहां से बहुत दूर the wolves, यहां पर भेड़ियों की बात की जा रही है, the wolves ran on through the evergreen forest, कि जहां पर विलियम बटलर यीट्स बीमार पड़े थे ना, उनके डेथ बेड पर, वहां से बहुत दूर भेड़िए हरे घास के मैदानों में दौड़ लगा रहे थे, दौड़ रहे थे।
The peasant river was untampered by the fashionable quays और एक हम्बल सी रिवर बह रही थी, दूर कहीं बाय मॉर्निंग टंग्स यहाँ पर मॉर्निंग टंग्स का मतलब है कि विलियम बटलर यीट्स की डेथ पर रोने वालों की कमी नहीं थी। मॉर्निंग टंग्स का मतलब रोने वाले, यहाँ पे टंग्स का मतलब है जुबानें, मॉर्निंग का मतलब रोने वाले। The death of the poem was kept from his poems. लेकिन पोएट की डेथ, विलियम बटलर यीट्स की डेथ उनकी पोएम्स से परे रखी गई थी। कहने का मतलब यह है, आज के दिन दुनिया में कहीं पर भी विलियम बटलर यीट्स की पोएम पढ़ी जा रही होगी तो कोई भी उस पोएम को पढ़कर अंदाज़ा नहीं लगा सकता कि आज ही के दिन पोएट की डेथ हो चुकी है। तो वो अपनी पोएम्स के ज़रिए हमारी यादों में हमेशा जिंदा रहेंगे, यानी कि उनकी डेथ का उनकी पोएम्स पर कोई खास असर नहीं पड़ा। बट फॉर हिम, लेकिन उनके लिए तो, विलियम बटलर यीट्स के लिए तो it was his last afternoon as himself, उनकी आखिरी दोपहर थी, यानी वो गुजरने वाले थे। आगे वो दोपहर का डिस्क्रिप्शन देते हुए बोलते हैं, कैसी आफ्टरनून थी, कैसी दोपहर थी, एन आफ्टरनून ऑफ नर्सेस, कि नर्सेस उनके आसपास घूम रही थी, डॉक्टर्स और नर्सेस उनके आसपास घूम रहे थे। एंड र्यूमर्स, र्यूमर्स का मतलब होता है अफवाहें, और अफवाहें उड़ रही थी कि यीट्स की डेथ हो चुकी है। अब यहाँ पर यीट्स की बॉडी को किसी शहर से कंपेयर किया जा रहा है। वो बोलते हैं the provinces of his body revolted. Provinces का मतलब अलग-अलग हिस्से, उनकी बॉडी के अलग-अलग हिस्से उनके खिलाफ रिवॉल्ट कर चुके थे, उन्हीं के खिलाफ हो चुके थे उनकी बॉडी के अलग-अलग हिस्से। The squares of his mind were empty, और उनके दिमाग के स्क्वायर्स, ये स्क्वायर्स और प्रोविंसेस जो वर्ड हैं ये किसी शहर के लिए यूज़ किए जाते हैं, यहाँ पर उनकी बॉडी के लिए यूज़ किए जा रहे हैं कि उनके दिमाग के हिस्से भी खाली हो चुके थे, अब उनका दिमाग ब्लैंक पड़ चुका था। Silence invaded the suburb, suburb मतलब उपनगर, उनके दिमाग के सबर्ब में साइलेंस ने धावा बोल दिया था। ये इन्वेडेड का मतलब हमला बोल दिया था, अंदर घुस गई थी साइलेंस उनके दिमाग के अंदर। The current of his feeling failed, जो उनकी बॉडी में करंट यानी ब्लड फ्लो होता है ना, करंट जाने के लिए ब्लड फ्लो होता है नर्व्स के थ्रू, नर्व्स की बात की जा रही है, वो रुक गया था, ब्लड फ्लो रुक गया था, फेल हो गया था। ही बिकेम हिज एडमायरर्स, और उनकी डेथ हो गई, वो पीछे छोड़ गए अपनी पोएम्स को जिनसे उनके चाहने वालों की तादाद बढ़ गई। अब लोग ही उनकी तारीफ करेंगे और उनके बारे में पूरी दुनिया को बताएंगे। नाउ, और अब ही is scattered. Scattered का मतलब यहाँ पर फैल जाने से हो रहा है, स्कैटर्ड का मतलब वो फैल गए हैं अमोंग अ हंड्रेड सिटीज, सैकड़ों शहरों के अंदर वो फैल चुके हैं, बिखर चुके हैं अपनी पोएम्स के through. And wholly given over to unfamiliar affections, और वो पूरी तरह से डूबे हुए हैं अनफैमिलियर अफेक्शंस, यानी कि वो लोग जो उन्हें जानते भी नहीं हैं, उनकी पोएम्स को पढ़ रहे हैं, उनके अनफैमिलियर अफेक्शंस में वो डूबे हुए हैं। To find his happiness in another kind of wood, और अब विलियम बटलर यीट्स अपनी खुशी ढूंढेंगे किसी दूसरी तरह की जगह पर, another kind of wood, and be punished under a foreign code of conscience. और कोई दूर देश का इंसान होगा, अपनी कॉन्शियस के हिसाब से उनको जज करेगा और पनिशमेंट देगा। कहने का मतलब यह है कि क्रिटिसाइज करेगा उनके वर्क को। अब वो तो रहे नहीं और उनके वर्क्स को क्रिटिसाइज किया जाएगा किसी और देश में बैठा कोई और इंसान अपने हिसाब से। The words of a dead man, William Butler Yeats के लिए कह रहे हैं डेड मैन यहाँ पर, कि अब जो गुजर चुके हैं उनके वर्ड्स को, उनकी पोएम्स को अलग-अलग तरीके से आर मॉडिफाइड, मॉडिफाई किया जाएगा in the guts of the living. अलग-अलग मतलब निकाले जाएंगे उन लोगों के द्वारा जो लोग अभी जिंदा हैं। अब हाँ, उनकी डेथ हो चुकी है, बहुत ही इंपॉर्टेंट दिन था, लेकिन सबके लिए इंपॉर्टेंट नहीं था। But in the importance of noise of tomorrow, आज ऐसा हो गया लेकिन कल इसका कोई खास असर नहीं पड़ेगा दुनिया पर। ईट्स एक बहुत फेमस पोएट थे, लेकिन उनकी डेथ का इस दुनिया पर कोई खास असर नहीं पड़ेगा। When the brokers are roaring like beast, कल वही ब्रोकर्स यानी कि दलाल लोग चिल्ला रहे होंगे मार्केट के अंदर किसी जानवर की तरह। On the floor of the bourse, यहाँ पर बोर्ड्स वर्ड जो है दोस्तों स्टॉक मार्केट के लिए यूज किया जाता है कि स्टॉक मार्केट के अंदर ब्रोकर्स को तो कोई खास फर्क नहीं पड़ेगा यीट्स की डेथ से, और भी कई सारे लोग हैं, एंड द पुअर, पुअर लोग, गरीब लोग, हैव द सफरिंग्स, उनको तो वैसे ही सफरिंग्स मिलेंगी, to which they are fairly accustomed, जैसे उनको पहले से मिलती आ रही है, उनका जो कस्टम है उसके हिसाब से वैसे ही उनको सफरिंग्स मिलेगी, वैसे ही उनको दुख दर्द मिलेगा, उनको क्या फर्क पड़ जाएगा यीट्स की डेथ से। And each of the cell of himself, हर इंसान अपनी ही शरीर की कोठरी में कैद है, is almost convinced of his freedom, जो सोचता है कि मैं आज़ाद हूँ, वो अपनी ही खुद की कोठरी में कैद है, शरीर की कोठरी में। लेकिन कुछ हजार लोग होंगे, a few thousand will think of this day, जो इस दिन के बारे में सोचेंगे, कुछ हजार लोग होंगे जो इस दिन के बारे में सोचेंगे, as one thinks of a day when one did something slightly unusual, कि वो सोचेंगे कि हाँ हमने इस दिन कुछ खास किया, कि उनके फेवरेट पोएट की डेथ हो चुकी है और उसी डेथ के ऊपर उन्होंने कुछ खास किया। और आखिरी वाली लाइनों में वो बोलते हैं फिर से, what instruments we have agree the day of his death was a dark cold day. हमारे पास कोई भी इंस्ट्रूमेंट्स हैं वो ले आओ, वो सब इसी बात पर एग्री करेंगे कि उनकी डेथ का दिन बहुत ही डार्क और कोल्ड डे था। उम्मीद करता हूँ ये पोएम आपको समझ में आई होगी दोस्तों। आज की इस वीडियो में बस इतना ही।